हेलो एवरीवन, आज एक मई 2021 है और एक मई 2021 में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है oxygen की कमी hospitals में। और oxygen की कमी की वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं, काफ़ी लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कई लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, कई लोग जिनके पास पैसे नहीं हैं वो oxygen के cylinders नहीं खरीद पा रहे हैं। ये तो है एक प्रॉब्लम, लेकिन इस प्रॉब्लम का कारण किसी ने जानने की कोशिश की नहीं। Oxygen की कमी हो गई, oxygen लेवल बहुत ज़्यादा घट गया, तो आपको oxygen के cylinder से oxygen लेनी पड़ रही है। आपकी हवा में तो oxygen है ही नहीं, हवा में तो आजकल जहर है। ये सब बेकार की बातें हैं। आज मैं हूँ, अपने ऑफिस में बैठा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं जो सांस ले रहा हूँ वो oxygen ही ले रहा हूँ, और जो मैं एक्सहेल कर रहा हूँ, जो बाहर निकाल रहा हूँ, वो कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहा हूँ। लेकिन एक गलती जो लोग कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि अपने चेहरे पे मास्क पहन रहे हैं। सरकार ने उनको बोला हुआ है मास्क पहनने के लिए, आप हमेशा मास्क पहनिए, आप अगर घर में हैं तब भी मास्क पहनिए, रोड पे चल रहे हैं तब भी मास्क पहनिए, अगर आप कहीं पे जा रहे हैं तब भी मास्क पहनिए, अगर कार में भी बैठे हैं, कार में कहीं जा रहे हैं तो भी मास्क पहनिए। पूरे दिन के बारह घंटे में से हम आठ घंटे मास्क पहन रहे हैं तो क्या होगा? Oxygen की कमी तो वैसे ही होगी। आप मास्क पहन रहे हैं, आपने सिक्सटी परसेंट के आसपास रास्ता ब्लॉक कर दिया है अपने आप को oxygen लेने के लिए। जो मैं अभी ऐसे सांस ले पा रहा हूँ वो मास्क पहनने के बाद मैं सांस कम ले पाता हूँ, उससे oxygen मेरे शरीर में जाता नहीं है, oxygen की कमी हो जाती है। और जो मास्क मेरे मुंह पे है उसमें सांस लेने के बाद जब मैं सांस छोड़ रहा हूँ तो वो oxygen नहीं, मैं कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा हूँ। और जब वापस मैं सांस ले रहा हूँ तो वही कार्बन डाइऑक्साइड और थोड़ी सी oxygen मेरे अंदर जा रही है, इस वजह से oxygen की कमी हो रही है। और इस कमी की वजह से फिर मुझे hospital भागना पड़ रहा है और oxygen के cylinders लेने पड़ रहे हैं। लाख लाख रुपए में cylinder ले रहे हैं, पचास पचास हज़ार रुपये में cylinder ले रहे हैं, cylinders की कालाबाजारी हो रही है। और अगर आपको oxygen की कमी की वजह से अगर hospital में एडमिट हो रहे हैं, तमाम तरह की दवाइयाँ, रेमडेसिविर है और कई और सारी दवाइयाँ हैं, उसकी ज़रूरत पड़ रही है। क्यों? क्योंकि आपको तो पता नहीं है कि आपको कौन सी दवाई देनी चाहिए। जो hospital कहता है कि आपको ये दवाई चाहिए, ये दवाई लाओ, मार्केट में मिल नहीं रही है, तो आप खुद जाके या आपके कोई रिलेटिव जाके उस दवाई को लाने की कोशिश कर रहे हैं और बाज़ार में कालाबाजारी हो रही है। आपकी अपनी बेवकूफ़ी की वजह से आपकी oxygen लेवल कम हो रही है, hospitals पे बर्डन पड़ रहा है, लोग अपनी कालाबाजारी कर रही है और फिर आप दोष दे रहे हो कालाबाजारी करने वालों को।
इस बात पे मुझे गुस्सा आता है। मैं कभी भी पॉलिटिकल या इस हेल्थ के ऊपर, इस तरीके की चीज़ों के ऊपर, कालाबाजारी के ऊपर, भ्रष्टाचार के ऊपर इस तरीके के वीडियो मैं कभी बनाने की सोची भी नहीं थी, ज़िंदगी में नहीं सोची थी। अगर कोई मुझसे कहता था कि आज पॉलिटिक्स में ये हो रहा है, पॉलिटिक्स में वो हो रहा है, तो मैं कहता था भाई साहब नमस्कार, मुझे पॉलिटिक्स के बारे में कोई बात नहीं करनी, ना मुझे सुनना है, ना उसके बारे में बोलना है। मैं गूंगा और बहरा हूँ और मैं अंधा भी हूँ पॉलिटिकल के ऊपर। हाँ, लेकिन उड़ते उड़ते अगर जानकारी में अगर कोई बातचीत आ जाती थी, कोई न्यूज़ पता चल गई, तो वो एक अलग बात है। लेकिन पॉलिटिकली मैं बात करना नहीं चाहता क्योंकि कोई पॉलिटिकल के ऊपर, पॉलिटिक्स के ऊपर बात करना टोटली टाइम ऑफ वेस्ट में मानता था। अगर मेरे सोचने से, मेरे करने से अगर पॉलिटिकल डिसीजन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो मुझे बोलने का कोई अधिकार नहीं है, मुझे बोलना नहीं चाहिए। मैं पूरे बारह घंटे बोलता हूँ, लेकिन अगर किसानों के आंदोलन के ऊपर अगर मैं कोई निर्णय नहीं ले पाता, अगर मेरे निर्णय लेने से, मेरे सोचने से किसान आंदोलन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, तो मेरा बोलना बेफजूल है। लेकिन आजकल लोग ये समझ रहे हैं, और अगर मैं कहीं पे पोस्ट या कोई इस तरीके की चीज़ें डालता हूँ कि मास्क का यूज़ मत कीजिए, मास्क का ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ करना आपको बीमार करेगा, तो लोग नहीं मानते हैं। लोग उल्टे सीधे भद्दे भद्दे कमेंट करते हैं कि आप लोगों को भड़का रहे हो, अफवाह फैला रहे हो, फेक न्यूज़ फैला रहे हो, आप लोगों को बीमार कर कर दोगे। लेकिन अगर मास्क ना पहनने से लोग बीमार हो रहे हैं तो मास्क पहनने से क्या वो अच्छे हो रहे हैं? मास्क पहनने से और ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। मास्क का एक्सेसिव यूज़ करने से आपको आपको हाइपोक्सिया होता है। हाइपोक्सिया एक बीमारी है जो मास्क के एक्सेसिव यूज़ से होता है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने, ministry of health and family welfare ने अपने वेबसाइट में और एफ ए क्यूज़ में एक चीज़ क्लियरली लिखी हुई है कि only wear a mask if you are ill with COVID nineteen symptoms और if you are taking care of COVID nineteen patient. अगर आप कोविड नाइन्टीन पेशेंट को देख रहे हो या फिर अगर आप कोविड नाइन्टीन सिम्टम्स से बीमार हो तो ही आपको मास्क पहनना चाहिए। हेल्थ हेल्दी व्यक्तियों को मास्क नहीं पहनना चाहिए। लेकिन ये कोई बात नहीं मानता है। अगर कोई ये न्यूज़ मैं शेयर करता हूँ तो लोग कहते हैं कि आपको, आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो, आप लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, आपके ऊपर केस होना चाहिए, आपके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होनी चाहिए, आप भ्रम फैला रहे हो, आप अफवाह फैला रहे हो। लेकिन जो भी मैं डालता हूँ, जो भी मैं न्यूज़ डालता हूँ, जो भी इन्फॉर्मेशन डालता हूँ, वो वैलिड प्रूफ के साथ, वैलिड लिंक के साथ डालता हूँ। मैंने वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, वो पीडीएफ डाली हुई है, लेकिन लोग मुझसे कहते हैं कि यहाँ पे सिग्नेचर कहाँ है, यहाँ पे स्टैम्प कहाँ है, या मिनिस्ट्री के स्टैम्प कहाँ है, यहाँ पे जिसने ये नोटिफिकेशन जारी किया है उसका नाम और सिग्नेचर होना चाहिए। ये सारी बातें बेकार हैं।
जब वेबसाइट है, जब सरकारी वेबसाइट है और सरकारी वेबसाइट पे उन्होंने एक क्वेश्चन आंसर का सेक्शन डाला हुआ है या मास्क के ऊपर कोई चीज़ डाली हुई है, तो उसके बाद क्या प्रूफ रह जाता है? वो मैंने तो ले जाके नहीं चिपकाया है वहाँ पे, मैंने तो ले जाके उस वेबसाइट पर नहीं डाला है, वो सरकार ने डाला है। और सरकार ने अगर मास्क के ऊपर लिखा हुआ है कि मास्क उस व्यक्ति को पहनना चाहिए जो कि स्वस्थ नहीं है या COVID 19 के सिम्टम से बीमार है, उसको पहनना चाहिए, स्वस्थ व्यक्ति को नहीं पहनना चाहिए, तो उसमें किसी की वैलिडिटी की क्या ज़रूरत रह जाती है? तो इस तरीके के लोग हैं, इस तरीके की चीज़ें हैं और इस तरीके से ये इससे बढ़िया दोस्तों, मैंने इससे बढ़िया मार्केटिंग स्ट्रेटजी नहीं देखी कि लोगों के खून तक में ये बैठ गया है कि आप मास्क अगर नहीं पहनोगे तो आपको coronavirus हो जाएगा। मिनिस्ट्री ने भी ये चीज़ पहले क्लियर कर चुकी है कि एन नाइन्टी फाइव मास्क जो सबसे बेस्ट मास्क माना जाता है, वो भी आपको coronavirus के संक्रमण से, COVID 19 के संक्रमण होने से नहीं बचा सकता। जो जब वो संक्रमण से नहीं बचा सकता कोई मास्क, तो आपको मास्क पहनना क्यों ज़रूरी है? आप मास्क किस लिए पहन रहे हो जब वो संक्रमण से बचा ही नहीं सकता? कोई भी मास्क नहीं बचा सकता आपको coronavirus के संक्रमण से, क्योंकि coronavirus का जो साइज़ है वो बहुत ज़्यादा कम है और आपके एन नाइन्टी फाइव मास्क या जो जितने भी कॉम्प्लेक्स मास्क हैं उनका पोर साइज़ उससे काफ़ी ज़्यादा होता है। पहले लोग कहते थे कि आप स्नीजिंग और खांसी से जो है दो गज़ की दूरी ज़रूरी है, आप मास्क भी पहनिए, दो गज़ की दूरी भी अपनाइए, तब आप सेफ रह सकते हैं। अब तो कहा जा रहा है कि हवा में वायरस आ गया है, अब जब हवा में ही वायरस हो गया है तो आप कहाँ से बचिएगा? और अगर हवा में वायरस आ चुका है, एक साल से मैं सुन रहा हूँ कि हवा में वायरस आ चुका है, तो अगर हवा में वायरस आ गया होता तो आज दुनिया ख़त्म हो चुकी होती। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हवा में वायरस आ जाए और हर रोज़ अगर मैं, मैं एक साल से, मैंने एक साल से मास्क नहीं लगाया है कि कुछ जगहों पे जब बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगह है या अभी अगर मैं hospital में जा रहा हूँ तब तो मैंने मास्क लगाया है, बट वैसे अगर मैं सड़क पे चल रहा हूँ, अपने घर में बैठा हूँ, तो मैंने मास्क नहीं लगाया, तो एक साल से मैं तो मरा नहीं, मुझे तो coronavirus हुआ नहीं। तो मैं आपके सामने एक बहुत बड़ा प्रूफ हूँ कि coronavirus आपका अगर मास्क नहीं लगाएंगे तो coronavirus हो जाएगा आपको। भाई शुरू में हमें जानकारी नहीं थी, हमें नॉलेज नहीं थी, हम भी डरे हुए थे, भयभीत थे। हम जब बाज़ार से सब्जियां लाते थे, सब्जियों को भी हम धो धो के यूज़ करते थे। हम किसी ने हमें छुट्टे दिए, पैसा दिया, पैसे को भी सैनिटाइज़ किया। हर चीज़ में बाहर से आए तो कपड़े उतार के वो भी धो दिया, नहाया, अच्छी तरीके से नहाया। अल्कोहल सेवेंटी परसेंट अल्कोहल वाले सैनिटाइज़र से हमने हाथ को सैनिटाइज़ किया, हमेशा हाथ धोया। लेकिन अगर आप ये देखिए कि अगर आप हाथ हमेशा धोते रहते हैं, हर आधे घंटे एक घंटे में अगर हाथ धोते रहेंगे या नहाते धोते रहेंगे तो आप वैसे ही बीमार पड़ने वाले हैं। तो इस तरीके की चीज़ें, इस तरीके की बेवकूफ़ी में मत पड़िए, इस तरीके की बेवकूफ़ी मत समझिए। आप वेबसाइट पर जाइए, मैंने जो भी डाला, जो भी न्यूज़ डाली कि आप मास्क पहनना ज़रूरी नहीं है, ये सरकार ने कहा है, लोगों ने फट से कमेंट करने लगे, उल्टे सीधे कमेंट करने लगे, लेकिन उसने किसी ने भी वो उसको क्लिक करके पढ़ने की कोशिश नहीं की कि क्या मैं जो बात कह रहा हूँ वो उस पर लिखी हुई है और वो चीज़ जो लिखी हुई है वो health and family welfare ministry ने लिखी हुई है। लेकिन नहीं, बिना सोचे समझे आप कमेंट करते रहते हैं सिर्फ, क्योंकि लोगों को सिर्फ बोलना आता है, बोलना आता है। आप, मैंने समय लगाया, मैंने इतनी रिसर्च की, मैंने उस चीज़ को, तथ्य को समझा, जाना और फिर मैं उसको लेके आपको वीडियो बना के एडिट करते, अपना टाइम वेस्ट करके, अपनी एनर्जी वेस्ट करके और वो चीज़ डाल रहा हूँ और आपने एक सेकंड में कह दिया कि ये फेक है, आप भ्रम फैला रहे हैं, आपके खिलाफ केस होना चाहिए। ऐसे लोगों को मैं सल्यूट करता हूँ, ऐसे लोगों की समझदारी और ऐसे लोगों की जो पढ़ाई लिखाई और सो समझ है उसको मैं सल्यूट करता हूँ कि क्या बताएं। ऐसे ये है हमारा यूथ और ये है हमारे पढ़े लिखे लोग। गांव में ज़्यादातर लोग समझदार होते हैं, गांव में ज़्यादातर ऐसे केसेस नहीं देखे गए जहाँ पे वो बहुत ज़्यादा मास्क यूज़ करें। वो एक कपड़ा, अंगोछा या अगर लेडीज़ है तो उसने दुपट्टा डाल लिया, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मास्क के लिए, सैनिटाइज़र के लिए, इस तरीके के लिए कोई नहीं कर रहा। लोग नॉर्मल अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, अपना हाथ धो रहे हैं, जो भी है, सैनिटाइज़र हैंड वॉश के चक्कर में नहीं पड़ते और वो लोग ठीक हैं, वो लोग स्वस्थ हैं। हाँ, अभी अभी फ़िलहाल चला हुआ है कि एक जब जब मौसम चेंज होता है, अभी चैत्र का महीना शुरू हुआ इस नवरात्रि से और नया साल शुरू हुआ हिंदू नववर्ष का, और जब ये मौसम चेंज होता है इस केस में बैक्टीरियाज वगैरह, वायरस वगैरह पनपने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से लोग बीमार पड़ते हैं अगर वो रख रखाव ख्याल ढंग से नहीं रखते तो। और ये वायरल फीवर जो है वो हर साल चलता है, हर साल लोग इस तरीके से बीमार होते हैं। अगर एक व्यक्ति बीमार हो गया तो उसके परिवार में उसके साथ रहने वाले काफ़ी लोग भी बीमार पड़ जाते हैं। और ये वायरस और ये वायरल फीवर जो है वो काफ़ी दिनों तक रहता है, दो चार दिन से लेके हफ्ते दस दिन, दो हफ्ते तक भी रहता है। और लोग इस बात से डरे हुए हैं कि ये वायरल फीवर जो है coronavirus है, और इस बार और उस दहशत की वजह से वो लोग अस्पताल में जा रहे हैं। अस्पताल में जाने की वजह से ट्रायल मेडिसिन्स उनको लग रही हैं और वो लोग बीमार हो रहे हैं या सेवरली बीमार हो रहे हैं, फिर आगे जा, आगे जाके मर जा रहे हैं। ऐसे ऐसे केसेस हैं कि अभी बिल्कुल हाँ, बिल्कुल ठीक है, अच्छी तरीके से सांस ले रहे हैं, hospital में गए, उन्होंने एडमिट कर लिया और दो घंटे के बाद हमें मिलने भी नहीं दिया जा रहा। और बहुत ज़्यादा हंगामा करने के बाद पता चलता है कि मर गए, और मर गए coronavirus से मरे। और आपको बॉडीज़ भी नहीं दी जाती, आपको बॉडीज़ भी नहीं दी जाती कि आप मिल नहीं सकते, coronavirus हो गया, coronavirus की बॉडी आपको दी नहीं जाएगी। क्यों नहीं दी जाएगी भाई? उससे coronavirus फैल सकता है। किसी भी वायरस को, किसी भी बैक्टीरिया को रहने के लिए लिविंग बॉडी चाहिए। अगर बॉडी ज़िंदा है तो ही वो वायरस रहेगा, तो ही वायरस काम करेगा, नहीं तो वो वायरस मर जाएगा। अगर आपकी, आपका शरीर मृत है, अगर बॉडी डेड बॉडी है, डेड बॉडी में वायरस रहेगा ही नहीं, वो भी मर जाएगा, उससे वायरस का संक्रमण नहीं फैल सकता। डेड बॉडी में वायरस का पनपना नामुमकिन है, लेकिन वो ये लोग नहीं समझते। हाँ, सरकार ने कह दिया, hospital ने कह दिया कि कोरोना की बॉडी है, आपको नहीं दी जाएगी, coronavirus हो जाएगा। तो अब आपके जो, जो रिश्तेदार हैं, जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, वो भी पीछे हाथ खींच ले रहे हैं। क्यों? उनको जानकारी नहीं है। इतना पढ़ा लिखा होने के बाद आज की डेट में इस विश्व में बहुत ज़्यादा नॉलेज नॉलेज उपलब्ध है, बहुत ज़्यादा किताबें हैं, इतनी किताबें हैं, इतनी इन्फॉर्मेशन, लेकिन भ्रम है। इतनी इन्फॉर्मेशन होने के बाद, इतना पढ़ा लिखा होने के बाद, बी टेक बी एड होने के बावजूद भी अगर आप सिर्फ किसी की कही हुई बातें मान रहे हैं, क्यों मान रहे हैं? क्योंकि वो एक डॉक्टर है, डॉक्टर कह रहा है तो सब कुछ ठीक ही कह रहा होगा। डॉक्टर तो ये भी कहता है कि हाँ hospital में एडमिट करा दीजिए और ये ठीक हो जाएंगे, लेकिन hospital जिम्मेदारी नहीं लेता। वो आपसे एक पर्चा साइन करा लेता है कि अगर इनको कुछ हुआ, अगर अगर ऑपरेट हो रहा है, कोई भी काम हो रहा है, तो हमारी जिम्मेदारी नहीं, अगर ये मरता है तो ये अपनी जिम्मेदारी पर मरेंगे। और आप इतने डरे हुए हैं कि आप हाँ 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 करके साइन कर देते हैं। तो इसलिए साइन करते हैं क्योंकि आपको अपना जो रोगी है वो तो ठीक कराना है, और hospital ने ये कह रखा है कि हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। तो अगर मर भी जाता है तो उनको तो विन विन सिचुएशन है। प्राइवेट hospital है तो उसमें आपसे बहुत ज़्यादा पैसे वसूले जाएंगे, उनकी भरपाई होगी। अगर सरकारी hospital है तो उसमें केयरलेसनेस अगर है, उसकी वजह से अगर मर गया तो उसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं। हाँ, उसका पोस्टमार्टम होगा तो आपके शरीर में बेचने वाली बहुत सारी चीज़ें हैं। किडनी है, पाँच दस लाख रुपए की किडनी बेचेगी, लीवर बिकेगा, हार्ट बिक सकता है, आंखें बिक सकती है, लंग्स बिक सकते हैं, बहुत तरीके की तमाम चीज़ें हैं जो कि उनका फ़ायदा हो सकता है। लेकिन हम लोग अपनी बेवकूफ़ी की वजह से अपने रिश्तेदारों को मार रहे हैं और हमें ये भी पता नहीं चल रहा कि हम उनकी मौत के ज़िम्मेदार हैं। हम hospital वालों को ज़िम्मेदार ठहराते हैं बाद में। मुझे माफ़ कीजिए, मैं ये कड़े शब्द बोल रहा हूँ, लेकिन ये बहुत सोच समझ के, बहुत गुस्सा है मेरे अंदर, इस वजह से बोल रहा हूँ, ताकि आपके अंदर का वो इंसान जगे, आपके अंदर की सोच समझ जगे। मैं केयर कर रहा हूँ इसलिए बोल रहा हूँ, मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ, मैं इंसानियत के बारे में, मानवता के बारे में, आपके घर परिवार के बारे में सोच रहा हूँ, मैं अपने घर परिवार के बारे में भी सोच रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ। मेरे इस रवैये में वीडियो बनाने के लिए शायद मैं पहली बार इस तरीके के रवैये से वीडियो बना रहा हूँ। बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका हूँ, बहुत ज़्यादा मैं निराश हो चुका हूँ, इसलिए मैं बना रहा हूँ ताकि आप लोग जागे, भारतीय होने का फ़र्ज़ निभाइए, अपने परिवार और अपने देश को बचाइए। देश को बचाने, देशभक्ति से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। अपने परिवार से शुरुआत कीजिए। अपने परिवार को बचाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, किस हद तक जा सकते हैं, ये डिपेंड करता है। आपका परिवार बचेगा तो फिर देश की सोचिए, औरों के बारे में सोचिए, फिर देश के बारे में सोचिए, क्योंकि आप नहीं रहेंगे तो देश नहीं रहेगा।
डीपॉपुलेशन का एजेंडा है 21, जो बिल गेट्स ने अपनी स्पीच में कह दिया है, वो यूट्यूब पे आज भी देख सकते हो कि अगर हम बहुत अच्छा काम करते हैं हेल्थ सर्विसेज और वैक्सीन के ऊपर तो हम इस पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। पॉपुलेशन इतनी बड़ी हो चुकी है, 9-10 बिलियन हो सकती है, जो भी है वट एवर इट, आंकड़े मैं ठीक से नहीं जान रहा हूँ, बट पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और बिल गेट्स कहता है कि अगर हम बहुत अच्छा काम करेंगे तब हम इस पॉपुलेशन को कम कर सकते हैं, 10 से 15% कम कर सकते हैं। तो अगर आप हेल्थ सर्विसेज, रिप्रोडक्टिव सिस्टम और वैक्सीन पे अच्छा काम करेंगे तो पॉपुलेशन कम होगी। ये कैसे कम होगी?
First, we've got population. Now, the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. We could lower that by perhaps 10 or 15%. Population. We could lower that by perhaps 10 or 15%.
तो इस चीज़ को समझिए। अगर आपको कहीं पे भी मेरा पॉइंट वैलिड लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करना है तो कर दीजिए, किसी का भला हो। मेरे चैनल के लाइक्स और सब्सक्राइब के लिए नहीं, सब्सक्राइब जो भी करना है वो आपकी अपनी इच्छा है, मैं नहीं कहूँगा इस चीज़ के लिए, लेकिन इस मैसेज को पहुँचाइए जिससे इसका भला हो सके।